Hello students, welcome to the mind blowing platform of Physics Wallah. ये साथ रहे अमर, हमारा नाम है अक्सा कमर, मैं हूं आपकी english की मेंटोर और दोस्त। क्या हाल चाल मेरे प्यारे प्यारे बच्चों का? उम्मीद कर रही हूँ एग्जाम्स अच्छे जा रहे हैं भाई। Cheat Sheet Series English का आज ये लास्ट लेक्चर है। I hope आप लोगों को मजा आया हो इस सीरीज में बच्चों, और आप लोगों के नंबर इस सीरीज की हेल्प से और भी ज्यादा बेहतर से बेहतरीन बन पाए हो। तो चलो भाई आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक है, टॉपिक कहाँ गया? टॉपिक तो है ही नहीं, मतलब आज कोई लेक्चर नहीं है, लेक्चर कैंसिल ऐसा वाला ना जी ना, ऐसा कैसे हो सकता है। आज हम इसको ना लेक्चर नहीं बोलेंगे, आज का लेक्चर है, आज हम तुम्हें ये पढ़ाएंगे, आज ये स्लाइड पे ये है, वो स्लाइड पे वो है, इस पे ये लिख देंगे, उस पे वो लिख देंगे, नहीं, आज ये सब नहीं होगा। आज तुम्हें पता है क्या करना है, अपनी क्रिएटिविटी, अपने अंदर जो तुम्हारे अंदर एक ज्वाला है शब्दों का, एक सोच है तुम्हारी, उसको उठाओ। जैसे मैम के पीछे शब्द जा रहे हैं ना ऊपर, शब्द ऊपर उठ रहे हैं ना, वैसे तुमको अपनी क्रिएटिविटी को ऊपर ले जाना है और ऊपर ले जाना है। तुम जितना क्रिएटिव बनने की कोशिश करोगे एग्जाम में उतने अच्छे नंबर पाओगे, जो आज का टॉपिक हम आपको पढ़ाने वाले हैं। कुछ पढ़ाने लायक नहीं आज के टॉपिक में, बस आपको एक एडवाइस देंगे, आपको एक सैंपल दिखा देंगे, भैया ऐसा कर लेना, वहां पे नंबर अच्छे आ जाएंगे। बाकी सारा क्रिएशन तुम्हारा खुद का होगा। तुम्हें आज के टॉपिक में चीजें खुद से बनानी है, तुम्हें कुछ भी बना बनाया हलवा मैम नहीं खिला सकती हैं। मैम सिर्फ तुम्हारी आज मार्गदर्शन करेंगी, मार्ग पे तुम्हें बेटा खुद चलना होगा, ठीक है। तो चलो भाई आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है आपका बेटा essay and story writing. ये लो टॉपिक भी आ गया मैजिक से, ठीक है। आज का टॉपिक है आपका बेटा essay and story writing. तुम्हें इसमें क्या यूज करना है? सबसे बड़ा इंग्रेडिएंट, जैसे बटर पनीर में बिना पनीर के बटर पनीर बन ही नहीं सकती, वैसे ही essay एंड स्टोरी में बिना क्रिएटिविटी के तुम्हें नंबर मिलेगा ही नहीं। तुम्हें एकदम क्रिएटिव रहना है। तुम्हें क्या करना है बेटा, चीजों को क्रिएट करना है, चीजों का आविष्कार करना है, तुम्हें नई नई सोच का आविष्कार करना है, तुम्हें नए नए थॉट्स का आविष्कार करना है, तभी तुम एकदम धाकड़ नंबर और एकदम चौचक तरीके से पास होगे अपने, हाँ अब एकदम चौचक तरीके से पास होगे अपने एग्जाम्स में, ठीक। और ये ऐसी चीज है ना, essay writing यूपीएससी के फाइनल्स में यही आता है, यूपीएससी के मेंस में यही आता है, तुम्हें ऐसे लिखने को मिलती है, टॉपिक मिल जाता है, आठ से बारह कुछ टॉपिक्स मिलते हैं, तुम्हें ऐसे करके ऐसे लिखनी होती है। और मतलब ऐसे समझ रहे हो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है लोगों की लाइफ में। ऐसे ऐसे पता है तुम्हारे अंदर की सोच, तुम्हारे अंदर की कितनी पॉजिटिविटी है, कितनी नेगेटिविटी है, तुम किस, किस तरीके के सोच वाले हो, सब समझ में आ जाता है एग्जामिनर को। एग्जामिनर पढ़ते ही समझ जाता है भाई बहुत पॉजिटिविटी, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिविटी है, अरे यार बच्चे में थोड़ी सी नेगेटिविटी आ गई, बच्चा सोच नहीं पा रहा, बच्चा बहुत एक्सपैंड नहीं कर पा रहा। क्रिएशन पे देखो, क्रिएटिविटी सबके अंदर है, क्रिएशन हम सब करना जानते हैं, हम लोग क्रिएट करना जानते हैं चीजों को, बट it's just that कितना हम उसको इन्हांस कर पा रहे हैं अपनी क्वालिटी को, वो जरूरी है। ऐसे एंड Story Writing की जैसे बात की हमने, Essay writing is all about thinking and portraying a paragraph, more than one paragraph. Must do complete chapter obviously. ठीक, अगर हम essay writing की बात करें तुम्हें कुछ टिप्स का ध्यान रखना है। जब भी आप essay लिखने बैठोगे आपको कुछ टिप्स का ध्यान रखना है। essay हमेशा एक पैराग्राफ से ऊपर होती, अधिक होती है। आपको क्या करना है, आपको essay लिखने से पहले एक ड्राफ्ट रेडी कर लेना है माइंड में, या कहीं रफ में लिख लो, रफ पेज पे, कि भैया ये ये हमें अपनी essay में लिखना है। essay का कुछ ऐसा नहीं होता क्लास सिक्स में हो तो ये लिखा, क्लास सेवन में ये लिखा, क्लास एट में, बस जैसे जैसे तुम्हारी वोकैब, जैसे जैसे जो जो शब्द तुम सीखते जाते हो, पढ़ते जाते हो, सुनते जाते हो, तुम सीखते जाते हो, तुम्हारी essay का स्टैंडर्ड बढ़ता जाता है। बस इतना ही होता है essay writing में। अब वोकैब वो शब्द होते हैं जो तुम्हें जिंदगी में जितने भी आते हैं, तुमने जितने भी सुने हैं, जितने भी शब्द तुम पहचानते हो, जितने भी शब्द सुनने में तुम्हें उसकी मीनिंग समझ में आ जाती है, वो सब तुम्हारा वोकैब है। जो भी शब्द तुम बोल पा रहे हो वो सब तुम्हारी वोकैब मतलब वोकैबुलरी है। जितना तुम बड़े स्टैंडर्ड में जाओगे तुम उतनी वोकैबुलरी तुम्हारी डेवलप होती, जितना तुम न्यूज़पेपर पढ़ोगे तुम्हारी वोकैबुलरी उतनी डेवलप्ड हो जाएगी। तुम अट्ठारह साल के बच्चे हो जाओ, अगर तुम कुछ नहीं पढ़ लिख रहे, तुम न्यूज़पेपर मैगजीन कुछ नहीं पढ़ रहे, तो मैं भाई तुम्हारी वोकैबुलरी वही नील बटा सन्नाटा ही रहेगी, बिल्कुल कुछ नहीं डेवलप होना है। ठीक, तो चलो सबसे पहले टिप देख लो, यूनिटी। essay लिखने में जब भी आप पैराग्राफ essay लिखोगे बेटा, आपको क्या ध्यान रखना है, यूनिटी का। यूनिटी मतलब the essay should deal with the main subject. जो आपकी essay है, आपका अगर मेन सब्जेक्ट है, फॉर एग्जांपल essay आपको मिली है टीचर पे, तो जो आपका मेन सब्जेक्ट है, टॉपिक ऑफ अट्रैक्शन, वो है टीचर। तो टीचर के ही इर्द गिर्द तुम्हें नाचते रहना है, टीचर के इर्द गिर्द डांस करना है, तुम्हें इधर उधर नहीं कहीं भागना है। ठीक है, it should be clearly linked by that subject particularly as I told you. हर बात तुम्हारी कोट हो, तुम्हारी सेइंग हो, तुम्हारी कोई भी स्टोरी हो, तुम्हारा कुछ भी हो, अगर तुमने टीचर टॉपिक उठाया तो सब कुछ भाई टीचर के ही इर्द गिर्द डांस करना है, सब कुछ टीचर के ही इर्द गिर्द डांस करना है। ठीक, नाउ कोहेरेंस मतलब ऑल शुड बी लॉजिकल, सब कुछ लॉजिकल होना चाहिए। मतलब जैसे तुमने फॉर एग्जाम्पल टीचर की बात की, तुमने बताया कि तुम्हारे एंशिएंट टाइम में टीचर्स कैसी होती थी, फिर अब तुम्हारी मॉडर्न टाइम में टीचर्स कैसे होते हैं, फिर तुमने कंपैरिजन कर दिया, फिर तुमने अपनी फेवरेट टीचर का नाम बता दिया, भाई मेरी फेवरेट टीचर अक्सा मैम है, english पढ़ाती है, ऐसे करके। अब ऐसे नहीं करना, मेरी फेवरेट टीचर अक्सा मैम है, वो हमें english पढ़ाती है। पहले के टाइम में एंशिएंट टीचर ऐसी होती थी, फिर हमारी टीचर तो ऐसी है, तो फिर हमने बहुत सारी टीचर है मेरे स्कूल में, मगर फिर मॉडर्न टाइम की टीचर ऐसी होती है, मतलब कोई सीक्वेंस नहीं है भाई। पहले या तो फिर तुम मॉडर्न और एंशिएंट टाइम को कॉन्ट्रास्ट रखो, फिर तुम सब टीचर्स के बारे में फिर बताओ कि अपनी तुम्हारी फेवरेट टीचर कौन सी, तुम्हें एकदम कॉन्ट्रास्ट बैठाना है, तुम्हें कुछ भी कहीं पे भी एकदम नहीं लगा देना है। ठीक है, लॉजिकल रिलेशनशिप होना चाहिए सेंटेंसेस और पैराग्राफ के बीच में। रेलेवेंस मतलब अनइम्पॉर्टेंट, बेवजह की फिजूल, बहुत लंबा बहुत लंबा ऐसे, लंबी लंबा एकदम चौड़ा सा एकदम बड़ा सा दस पन्ने भर दिए, नंबर ही नंबर नहीं, दस पन्ने में एक को नंबर ना मिलेगा। तुम्हें लेट अपने ऐसे की ना जो लेंथ है कम रखनी है। जितने वर्ड्स अगर 200 वर्ड्स बोले हैं, 200 से लेके अगर आपको एग्जामिनर ने वर्ड लिमिट दी है दो सौ ले, दो सौ से लेके ढाई सौ, दो सौ पचास के बीच में तुम्हें स्टिक करना है, तो इसी के बीच में ही रहना, इसी के बीच में ही रहना, पाँच सौ चार सौ ना पहुंचा देना, एक दो शब्द दस बारह चलो ठीक है एग्जामिनर एडजस्ट कर लेगा। एक लमसम आइडिया लग जाता कि भाई दो सौ की बात हुई तो डेढ़ पेज की बात है, दो पेज की बात हो रही है। अब तुम एकदम लंबी कहानी उसमें लग-, लिखने लगोगे, एग्जामिनर दो मिनट में पकड़ लेगा, नंबर काट लेगा, तुरंत में नंबर काटेगा कि बहुत ओवर स्मार्ट बन रहा है भाई, नहीं नंबर काटो इसका। तुम्हें बहुत ही ढंग से चीज़ों को बहुत ही अच्छी बुद्धि से का प्रयोग करके लिखना है। Now give more space to important ideas, जो प्रोपोर्शंस है जो तुम्हारे भाई ज़्यादा इंपॉर्टेंट आइडिया उसको तुम थोड़ा और अच्छे से इलाबोरेट करो। जो आइडिया तुमको पता है भाई ठीक है ज़्यादा नहीं एग्जामिनर को लाइक करेगा, या तो फिर भाई इसके बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, या यहाँ पे भाई मेरी स्पेलिंग एरर हो सकती है, अवॉइड कर दो। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड वर्ड मत ठूसो अपनी ऐसे में, ऐसे को एकदम सिंपल डेलिकेटेड रखो, ज़्यादा उसको कॉम्प्लिकेट मत करो। अभी स्टैंडर्ड छोटा है बट अगर अभी से फॉलो करोगे ना बेटा, छोटा भी नहीं यार, सेवन स्टैंडर्ड कोई छोटा नहीं होता, सिक्स स्टैंडर्ड भी कोई छोटा नहीं होता, बड़े स्टैंडर्ड में हो, मेरी नज़र में तुम लोग बड़े स्टैंडर्ड में हो, अच्छा खासा लोड है तुम्हारे पर पढ़ाई का, तो एकदम रिलैक्स रहो, अभी से फॉलो करो। टेंथ और ट्वेल्थ एकदम मक्खन की तरह निकलेगा। फिर अगर अभी से चीज़ों को प्रैक्टिस में नहीं लोगे ना, फिर बहुत बर्डन लगेगा तुम्हारे ऊपर, तुम एकदम परेशान इरिटेट हो जाओगे, ठीक है। तो बस इन टिप्स का ध्यान रखना है आपको, कभी भी ऐसे लिखना है। अगर आप ऐसे आपके सामने हम लिख दे तो फेस्टिवल I like most, ठीक, तो आपको सबसे पहले भाई फेस्टिवल के मेंशन करना है, भाई कौन सा फेस्टिवल तुम्हें पसंद है, दिवाली, फिर वो कौन मनाते हैं, हिंदूज मनाते हैं, वो क्यों होता है, मतलब उसका मेन रीजन क्या होता है, रोज ऑफ लैम्प्स में होता क्या है, बहुत सारे लैम्प्स जलाए जाते हैं, फेस्टिवल ऑफ लाइट्स होता है, बहुत ही पॉपुलर फेस्टिवल है, वो हमेशा ज़्यादा फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर या लास्ट अक्टूबर में स्टार्ट होता है, ठीक। इसमें ये क्यों, मतलब ये इस फेस्टिवल को हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं, फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने का रीजन सबसे पहले भाई तुमने अपना फेवरेट फेस्टिवल बताया, तुम्हारा फेवरेट फेस्टिवल क्या है, इसमें बेसिकली होता क्या है, दिवाली क्या है, दिवाली दिया और लाइट का त्यौहार है। तुमने फिर बताया क्यों मनाया जाता है भाई, क्योंकि श्री रामचंद्र हमारे लौटे थे अयोध्या से रावण का वध करके, दशहरा में जो रावण का वध किया था, इस दिन वो अपने घर लौट के आए थे वापस से, अयोध्या वो वापस लौट के आ गए थे, ठीक। नाउ ग्रेट प्रिपरेशन, बहुत बड़ी प्रिपरेशन बनाई जाती है भाई, पूरे घर को सजाया जाता है, सब कुछ होता है, फिर बाजार एकदम भरी हुई होती है, खिलौने होते हैं, मिठाइयाँ होती हैं, हम लोग सब दिया जलाते हैं, लोग कुछ लोग हाँ जुआ खेलते हैं उस दिन, गैम्बल करते हैं, गॉडेस लक्ष्मी की पूजा होती है। And in this manner you will portray all the things, all the information you know about Diwali. सबसे बड़ी चीज यार तुम लोगों को बतानी है, बीइंग एन इंडियन कभी भी टॉपिक तुम्हें कोई सा भी मिल जाए, never be like this is, मतलब I don't know much about this festival यार, you are Indian, you are an Indian, तुम्हें सब फेस्टिवल के बारे में पता है, तुम्हें बस शांति से बैठ के दो मिनट आंख बंद करके सोचना है और तुम लिखना शुरू कर दो।
तुम ये मत रीजन दो कि तुम यार मैं तो ये फेस्टिवल में जानता ही नहीं हूँ, मेरे धर्म में नहीं है फेस्टिवल, ऐसा कुछ नहीं है बेटा। हम लोग सब इंडियन है, हम लोग को सब कुछ पता है, हम लोग सारे त्यौहार मिलजुल के मना रहे हैं इस वक्त, तो हमें सब कुछ पता है। तुम्हें एकदम रिलैक्स रहना है एग्जाम में, बिल्कुल रिलैक्स रहना है, एकदम टेंशन नहीं, यार, मेरे को दिवाली हाय हाय हुआ, मैं तो दिवाली नहीं जानता, दिवाली सब जानते हो यार, तुम सब जानते हो, तुम बहुत स्मार्ट बच्चे हो, मैं जानती हूँ, मेरे बच्चे बहुत स्मार्ट है। एकदम चिलैक्स रहना है तुम्हें, ठीक है, एकदम चिल प्लस रिलैक्स, चिलैक्स रहना है आपको, ठीक। Coming to story writing, story writing बचपन से बना रहे हैं, मम्मी पेट में दर्द है स्कूल नहीं जाएंगे, मम्मी अच्छा ठीक है, मम्मी मम्मी पता है स्कूल में सब बच्चों के खराब नंबर आए हैं, पता है सब कुछ आउट ऑफ syllabus आ गया था आज के पेपर में। मम्मी अच्छा ऐसा क्या, हाँ मम्मी, मम्मी पता है कल ना पीटीएम में कोई की मम्मी नहीं आ रही, सबकी मम्मी बिजी हैं, तुम भी मत जाओ, तुम घर पे रहो। मम्मी अच्छा ठीक है चल मैं भी नहीं जाती। मम्मी पता है प्रीलिम्स का रिजल्ट तो कोई लेने आता ही नहीं है, वो वेस्ट है, कोई काम का ही नहीं है ना, मत जाओ लेने। Mummy a single sheet of a paper can not define my future, teacher भी ऐसे ही बोलती हैं, वो तो ऐसे रिजल्ट दे देती हैं वो लोग। मम्मी सब बच्चे फेल हो गए, पूरा क्लास Maths में फेल है मेरा। स्टोरी कहानियां कुक करे बचपन से, बचपन से कुक करे। मम्मी क्लास नहीं, हाँ मम्मी आज टीचर की तबीयत नहीं थी, क्लास नहीं है, तो टीचर भाई वहाँ क्लास ले रही हूँ, चल रही हूँ बढ़िया, चौचक क्लास चल रही हूँ वहाँ पे, तुम बहाने बना दोगे, तुम कहानियां कुक करके पका के एकदम अपनी मम्मी को खिला दोगे, ठीक। बस Story Writing यही होती है। Story Writing सबसे ओल्डेस्ट, सबसे पुराना तरीका है कोई कॉम्पोजिशन को लिखने का। ये तुम्हारा वर्क है, आर्ट है इमेजिनेशन का। तुम्हें चीजों को इमेजिन करना है, इमेजिन मतलब सोचना है, ठीक। अगर तुम बैठ के ठंडे दिमाग से सोच रहे हो तो तुमको लगेगा पेन तुमसे बात कर रही है। मुझसे, मुझे तो अक्सर मतलब ऐसा लगता है, मेरे से पेन गिरती, मैं ऐसे उठा के अरे भैया लग जाएगी उसको, जैसे होता ना कभी दरवाजे, अरे अरे कस के मतलब दरवाजे को लग जाएगी, एक अंदर से दिल से मैं इमेजिन करती हूँ कि दरवाजे में भी जान है, मेरे साथ बहुत होता है ये चीज़, ठीक। तो मतलब तुम्हें चीज़ों को इमेजिन करना है, तुम्हें नॉन लिविंग थिंग्स को, जानवरों को, जो तुम्हारे एनिमल्स है, तुमको उनके अंदर लाइफ डाल के चीज़ें इमेजिन करना है और फिर तुमको स्टोरी कुक करनी है। बहुत अच्छी सी स्टोरी तुम्हें पका के एग्जामिनर को खिलानी है। मगर अब ऐसी कहानी भी ना बनाना कि भाई एग्जामिनर को समझ ही में नहीं आया तुम कहना क्या चाह रहे हो, अंडरस्टूड हो मतलब कहानी समझ पाए, ग्रामर का ज़्यादा एरर मत करना उसमें। शॉर्ट स्टोरी मतलब इतनी रखना कि भाई सिंगल सिटिंग में एक बार में एग्जामिनर पढ़ के बैठ पाए, ठीक। And therefore it should be as direct and brief as possible. भाई सीधी सादी स्टोरी बात करना, ज़्यादा उसमें मतलब एकदम घुमाओ, एकदम ऐसा कॉम्प्लिकेटेड मत करना। स्टैंडर्ड जैसा है आपका बेटा भी सिक्स सेवन पे हो तो एकदम स्टोरी वैसी सीधी सादी सी रखना, थोड़े बहुत सस्पेंस डाल सकते हो बट एकदम ज़्यादा ओवर सस्पेंस मत कर देना कि एग्जामिनर एकदम बस भैया नहीं पढ़ना इनकी स्टोरी, ऐसा मत करना, ठीक है। थोड़ा सा रिलैक्स वाली स्टोरी रखना। Story Writing के कुछ टिप्स। टाइटल, जो भी तुम्हारी कहानी का टाइटल है, जिस नाम से तुम्हारी कहानी जानी जाती है, थोड़ा क्रिस्पी रखना, थोड़ा करारा रखना उसका। हाँ, और करारा का मतलब क्या, मतलब मैम उसमें पपड़ी उपड़ी लगा देंगे, नहीं यार, थोड़ा सा क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा भरा, जिज्ञासापूर्ण हो, मतलब पढ़ने वाले को अंदर से लगे यार पढ़ना चाहिए, इसमें है क्या, ऐसा मतलब कोई सब मुहावरा डाल दो अपने टाइटल में, ऐसा कोई वर्ड यूज कर लो english का कि मतलब एवरीबडी शुड गेट अट्रैक्ट।
सब भाई खींचे तुम्हारी स्टोरी के खिलाफ, मतलब तुम्हें मतलब पढ़ना चाहिए यार, पढ़ना चाहिए हमें। प्लान्ड और लॉजिकल सीरीज, मतलब जैसे मेरी तो फेवरेट मूवी है थ्री इडियट्स, में उसी का एग्जांपल ले लेती हूँ। जैसे कि थ्री इडियट्स में आपकी चली थी स्टोरी, चलो डंकी का लेते हैं, आजकल नहीं आई हुई है डंकी मूवी। जैसे डंकी मूवी में था कि कैसे आपको दिखाते हैं कि पहले वो लोग लंदन में हैं, फिर पूरा आपको एकदम फ्लैशबैक में ले जाते हैं, और फिर वो कैसे हार्डी सिंह को मतलब फ़ोन करके बताती है शाहरुख खान को, तापसी पन्नू की, मतलब मैं वापस आना चाहती हूँ इंडिया, और उसको इंडिया नहीं आने को मिल रहा है। फिर पूरा हमें फ्लैशबैक में ले जाते हैं भाई, दिखाते हैं कि कैसे हार्डी आता है गाँव में और कैसे तन्नू से मिलता है और बाकी लड़कों से मिलता है, बाकी जो उनके दो तीन पंटर होते हैं उन लोगों को कैसे लेके बेचारा वो पहुँचता है डंकी मार के, उन लोगों को वीज़ा नहीं मिलता है, पासपोर्ट का इशू हो रहा होता है, तो फिर वो कैसे डंकी मार के लेके पहुंचता है, फिर वहाँ पे हार्डी क्यों छोड़ के उन लोगों को वापस चला आता है, और फिर वहाँ ऐसा क्या होता है कि वापस वो लोग वापस आना चाह रहे होते हैं। पूरा दिखाते हैं कि भाई जो लोग बाहर शिफ्ट होना चाहते हैं, जो लोग बाहर रहते हैं अमेरिका में, मतलब कहीं भी लोग रहते हो, बहुत सारी कंट्रीज है भाई, लोग सऊदी में रहते हैं, बहुत अलग अलग जगह लोग रहते हैं, तो मतलब क्या फीलिंग होती है इंडियन होके आप कहीं जाते हो, कोई भी सिटीजन होकर आप कहीं पे जाते हो, आपकी क्या फीलिंग आती है वहाँ पे जाने पे, ठीक है, वहाँ पे कैसे मतलब अगर आप डंकी मार के पहुँचते हो तो वहाँ पे कैसा वर्क होता है आपके लिए, कैसी ओपन अपॉर्चुनिटी होती है, कैसे लोग अपने देश में भी रह के खुश रह सकते हैं, कमा सकते हैं, कैसे लोग बाहर भी जाके खुश रह सकते हैं, कमा सकते हैं, बट हर चीज़ एक लीगल तरीके से होना चाहिए, ठीक। थ्रू आउट द मूवी हमने यही सब सीखा। फिर उसमें कुछ रेशियोज लास्ट में दिखाए गए कि हाँ ये देखो सत्य घटना पे आधारित मूवी थी, फिर लास्ट में कुछ रेशियोज दिखाए गए। तो आपको अपनी स्टोरी जैसे एक मूवी में सीक्वेंस चलता है, तुम्हें समझ में आता है भाई इसके बाद ये, अचानक से कहीं भी जंप करा के ले जाएंगे स्टोरी में, मूवी में, तुम कहोगे क्या क्या दिखा रहे हैं भाई, कुछ समझ नहीं आई इनकी बात, मुझे समझ में नहीं आएगी तुम्हें। तुम्हें समझना बच्चा, अगर आपको कहानी को समझना है ना, आपको उसको ढंग से सीक्वेंस में रखना होगा कि भाई इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, एक के बाद चार, चार के बाद दो नहीं आता, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार आता है, ठीक है। सीक्वेंस हमेशा बना के रखना, लॉजिकल सीक्वेंस होना चाहिए, ठीक। जो भी तुम्हारी कहानी का थीम है बहुत ही ज़्यादा जिज्ञासा वाला, इंटरेस्टिंग होना चाहिए, एकदम भाई एकदम क्यूरियोसिटी भरा होना चाहिए कि भाई सामने वाले एकदम दिलचस्प होके पढ़े। फिर जो तुम्हारी स्टोरी है वो जो कैरेक्टर जो उसमें तुम प्ले करवा रहे हो, जो भी कैरेक्टर जो भी किरदार है तुम्हारी कहानी के, वो प्रॉपर एक होने चाहिए कि भाई वो लगे कि हाँ कुछ दिखा रहे, कुछ दर्शाना चाह रहे हैं। लैंग्वेज स्टोरी की बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखना, सिंपल रखना, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट मत करना। मैं तो यही कहूँगी बेटा, जितनी कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज नंबर उतने कटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Moral of the story, story का मॉरल हमेशा कोशिश करना कि तुम्हारा हमेशा पॉजिटिव हो, पॉजिटिव मॉरल वाली चीज़ें हमेशा बेटा उठती हैं और हमेशा चलती हैं। हमेशा हो सकता है अभी ना चले, बट हाँ आगे चल के जब तुम डायरेक्टर या मतलब मूवी के राइटर बनना चाहोगे, तुम्हारी मूवी चलेगी। अगर पॉजिटिव एक एंडिंग होगी, पॉजिटिविटी कुछ सोसाइटी में फैलाएगी, तो भाई वो चलेगी, वो ज़रूर चलेगी, हिट होगी वो, ठीक। तो आपको बस इन चीज़ों का ध्यान रखना है और अपने एग्जाम में बहुत ही ढंग से अच्छे से अपनी क्रिएटिविटी का प्रयोग करना है जब भी आप ऐसे या स्टोरी लिखने बैठोगे, ठीक है। आराम से नंबर मिल जाने, नंबर कहीं जाने नहीं, नंबर क्योंकि तुम्हारे खुद के ही हैं वहाँ पे। चलो बेटा तुम लोगों से मिलते हैं अब पता नहीं कब, मगर हाँ बहुत ही जल्द। तो जब तक तुम लोग pw little champs पे शॉर्ट्स देखते रहना और मेन चैनल पे भी पिंग रहना, और भाई बहुत कुछ नए नए सरप्राइजेस आपके लिए आते ही रहते हैं, तो सरप्राइजेस को चेक करते रहो, उसका लाभ उठाते रहो आप लोग। और तुम लोगों से अब मिलती हैं मैम आने वाले दिन में। तब तक सब बच्चे अपना ख्याल रखना, खुश रहना, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। पेपर्स के लिए ऑल द बेस्ट और पार्टी करो अगर एग्जाम खत्म होने वाला है, पार्टी का वक्त आ रहा है और होली भी आने वाली है, रमजान भी आने वाला है, तो भाई पार्टी ही पार्टी बननी है अब तो। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में, नेक्स्ट शॉर्ट्स में। तुम लोग अपना ख्याल रखो, खुश रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और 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 बड़ों की इज्जत, छोटों से प्यार। मिलती हूँ अपनी अगली शॉर्ट्स में मेरे यार। टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय english.